हेलो दोस्तों, आप सभी का एक बार फिर से स्वागत है Srishti Study Point में। और जी हाँ, आज मैं एक नया टॉपिक लेके आई हूँ जो है Polity से संबंधित, यानी कि राज्य व्यवस्था से संबंधित। और इससे पहले इसी से Polity से संबंधित एक वीडियो मैं चैनल पे अपलोड कर चुकी हूँ। जी हाँ, प्रस्तावना से संबंधित, उसमें पूरी प्रस्तावना और उससे संबंधित बहुत सारे मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन जो हैं वो मैंने वहाँ सॉल्व किए हैं, आप जाके देख सकते हैं, ज़रूर ही वहाँ पे आपको अच्छी नॉलेज मिलेगी। और आज हम बात करेंगे भारतीय संविधान के भाग, कितने भाग हैं भारतीय संविधान में। जब मूल संविधान था, यानी कि जब हमने अपनाया था, कब अपनाया था बता दूं आपको, 26 जनवरी 1950 को अपनाया था, यानी कि लागू किया गया था। तब कितने इसमें भाग थे और उसके साथ साथ अनुच्छेद के बारे में भी बताऊंगी मैं, कितने अनुच्छेद हैं और कितनी हमारी अनुसूचियां हैं। मूल संविधान में इन सब में क्या-क्या बदलाव थे या कि, क्या अब क्या चेंजेस हुए हैं, इन सब के बारे में मैं आपसे बात करूंगी। बस इतना है कि अगर वीडियो आपको अच्छी लगे या वीडियो में आपको ये लगे कि हाँ कुछ नया सीखने को मिला है या मेरी थोड़ी सी मेहनत आपको नज़र आई है, तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कर दीजिएगा और चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ सब्सक्राइब करके ही जाइएगा दोस्तों, और अपने दोस्तों में शेयर भी कीजिएगा, इससे मुझे मोटिवेशन मिलता है। तो चलिए देरी ना करते हुए बढ़ते हैं आगे और यहाँ देखते हैं कि हाँ भारतीय संविधान में कितने भाग हैं। तो देखिए यहाँ पे यहाँ लिखा हुआ है, आपको दिख रहा है कि भारतीय संविधान में 22 भाग हैं और अनुच्छेद कितने हैं, तीन सौ पचानवे और 12 अनुसूचियाँ। ये क्वेश्चन अक्सर आता है कि भारतीय संविधान में कितने भाग, अनुच्छेद, अनुसूचियाँ एक साथ आ जाता है और उस उसमें से आपको ऑप्शन चूज़ करना होता है। तो इस चीज़ को याद कर लीजिएगा। ये तो 12 और 22 तो याद कर लेंगे आपके 22 भाग हैं और 12 अनुसूचियाँ लगभग सिमिलर सा लग रहा है, और तीन सौ पचानवे अनुच्छेद ऐसे याद कर लीजिएगा। जब मूल संविधान था हमारा, तो इसके बारे में भी मैं आपको पहले भी बता चुकी हूँ, फिर से बता दूँ, मूल संविधान में भाग 22 ही थे अन, और जो अनुच्छेद वो तीन सौ पचानवे ही, और लेकिन जो अनुसूचियाँ थी वो 8 थी। 8 से अब अनुसूचियाँ संविधान संशोधन के बाद 12 हो चुकी हैं। क्यों हो चुकी हैं उनके बारे में मैं आपको जब वीडियो कभी अपलोड करूँगी तो आपको ज़रूर बताऊँगी, जिससे कि आपको संविधान के बारे में सब कुछ नॉलेज हो जाए। कोशिश ये करूँगी। तो आपको समझ में आ गया 22 भाग हैं। इन्हीं 22 भाग के बारे में आज हम पढ़ेंगे, इन्हीं 22 भाग के बारे में आज हम पढ़ेंगे। उसके साथ साथ हम अनुच्छेद भी पढ़ेंगे और अनुसूचियों से संबंधित जो 12 अनुसूचियां यानी कि 8 मूल थी, 4 कैसे जुड़ी, इन सब के बारे में एक नई वीडियो आपके लिए लेकर आऊँगी मैं। उसमें सारी नॉलेज देने की कोशिश करूँगी, साथ ही साथ एम सी क्यूज़ भी लाऊंगी उसमें। तो आज हम 22 भाग के बारे में बात करेंगे। चलिए आगे बढ़ते हैं। तो देखिए यहाँ पर ये दिया है, देखिए हमारे संविधान में 22 भाग हैं, उनको ध्यान में रखिएगा। भाग एक, भाग एक में संघ और उसके राज्य से, संघ का मतलब हमारा जो भारत है पूरा संघ है, उसके जो राज्य क्षेत्र हैं उन सब के बारे में दिया है। और कौन से अनुच्छेद में दिया है, अनुच्छेद 1 से 4 तक, अनुच्छेद तीन सौ पचानवे तक हमें जाना है पूरी 22 भागों में, ठीक है। 22 भागों में पूरे तीन सौ पचानवे अनुच्छेद बटे हुए हैं, आप याद रखिएगा।
तो पहला भाग बता दिया मैंने। अब दूसरा भाग सब बहुत इंपॉर्टेंट है, इससे क्वेश्चन अक्सर आते हैं कि नागरिकता हमारे कौन से भाग में है, भाग दो में है, कौन से अनुच्छेद हैं उसमें, अनुच्छेद पाँच से ग्यारह, क्योंकि चार तक तो पहले वाले में, फिर पाँच से शुरू होंगे, ग्यारह तक नागरिकता में है। फिर इसके बाद तीसरे पॉइंट पे आते हैं जो बहुत इंपॉर्टेंट है और काफ़ी लंबा टॉपिक है, जिसे मिनी संविधान भी कहते हैं। मिनी संविधान भी कहते हैं, याद रखिएगा, मौलिक अधिकार को मिनी संविधान भी कहते हैं। और ये भाग तीन में है और बारह से लेकर पैंतीस तक के अनुच्छेद इसमें जुड़े हुए हैं। मौलिक कितने हमारे मौलिक अधिकार हैं, क्या क्या उनके नाम हैं, इन सबसे संबंधित भी आपको वीडियो अपलोड करूंगी मैं। यहाँ पे अगर बताऊंगी तो वीडियो बहुत लंबा हो जाएगा। तो बारह से पैंतीस तक हमारे मौलिक अधिकार हैं जो कि हमारे तीसरे भाग में हैं। चौथे भाग में राज्य के नीति निदेशक तत्व, ये भी बहुत इंपॉर्टेंट है। राज्य के नीति निदेशक तत्वों के बारे में छत्तीस से इक्यावन तक पूछा जाता है और ये बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक है, ये भी याद रखिएगा। नीति निदेशक तत्व हमारे भाग चार में है। फिर भाग चार का, चार का आप समझ गए होंगे अब इससे कि चार का का मतलब क्या हुआ कि ये जो है ये संविधान संशोधन के द्वारा जोड़ा गया है, चार में ही जोड़ दिया गया, उसका उपखंड बना दिया गया है। और देखिए इसके क्योंकि अनुच्छेद तो ऑलरेडी पहले ही बटे हुए थे, तो इक्यावनवा जो अनुच्छेद है उसी में का लगा के इसके सारे हमारे जितने भी मौलिक कर्तव्य हैं उनके बारे में भी मैं आपको बताऊंगी। तो मौलिक कर्तव्य हमारे जोड़े गए हैं, इसको याद रखिएगा। भाग चार का में मौलिक कर्तव्य हैं, इक्यावन का अनुच्छेद में जुड़े हुए हैं और बयालीस में संविधान संशोधन से जोड़े गए, जो संशोधन उन्नीस सौ छिहत्तर में हुआ, इसको याद रखिएगा। तो ये तीन चार जो हैं वो सबसे ज़्यादा इम्पोर्टेंट है। वैसे सभी कुछ इम्पोर्टेंट है, लेकिन ये चार बहुत इंपॉर्टेंट है: नागरिकता, मौलिक अधिकार, राज्य के नीति निदेशक तत्व और मौलिक कर्तव्य। ये उसके बाद पाँचवें में संघ सरकार के बारे में है कि राष्ट्रपति, प्रधानमंत्री, उपराष्ट्रपति, इनके बारे में दिया है और बावन से एक सौ इक्यावन तक। फिर छः में, भाग छः में राज्य सरकार के बारे में दिया है, एक सौ बावन से ये दिया है दो सौ सैंतीस तक। तो ये आपको समझ में आ गया होगा। यहाँ पे राज्य के बारे में है, विधान विधानसभा और इस सब के बारे में दिया है, मंत्री परिषद कैसे होंगे, मुख्यमंत्री कैसे होंगे, ये सब दिया है इसके बारे में। तो भाग छः तक आपको समझ में आ गया। इसके बाद चलते हैं अब भाग सात में देखें क्या है। भाग सात जो है वो कट चुका है, उसको विलुप्त कर दिया गया है। इसको मैं, इसके बारे में भी मैं आपको बताऊंगी। ये उस समय था जब आंध्र प्रदेश वगैरह को भाषा संबंधी राज्य घोषित करना था, जम्मू कश्मीर और इन सब से संबंधित जब हमारा भारत जो है आज़ाद हुआ था तुरंत तभी बना था ये, तो इसलिए अब इसकी कोई ज़रूरत नहीं है, इसलिए इसको काट दिया गया है। अब भाग आठ में है केंद्र शासित प्रदेश। आप जानते हैं जैसे दिल्ली है, पुडुचेरी है, ये सब हमारे केंद्र शासित प्रदेश हैं। तो इनके बारे में दिया हुआ है कितने केंद्र शासित प्रदेश हैं हमारे, आठ केंद्र शासित प्रदेश हैं। इससे आप याद रख सकते हैं आठवें नंबर पे भाग आठ में ये समझ लीजिए, ये भी आपको अच्छा तरीका हो गया याद करने का। भाग आठ में दिया है, आठ ही केंद्र शासित प्रदेश है, तो इससे आप याद कर सकते हैं। फिर आ गया भाग नौ में, नौ में पंचायतें दी हैं, इससे भी संबंधित क्वेश्चन बहुत आ जाते हैं। दो सौ तैंतालीस किससे संबंधित है? पंचायतों से, कौन से भाग में? भाग नौ में। और भाग नौ में ही का बना दिया गया है, पंचायतों के साथ नगर पालिकाएँ जोड़ दी गई नौ का में, और नौ खा में जो है सहकारी समितियाँ जोड़ दी गई हैं। अब इसका संविधान संशोधन नौ का और नौ खा का देखिए, इसका चौहत्तरवां संविधान संशोधन था उन्नीस सौ बानवे में, और नौ खा का जो है वो सत्तानवेवां, सत्तानवेवां, चौहत्तर में सात पहले और सत्तानवे में सात बाद में, ऐसे करके याद कर सकते हैं आप। दो हज़ार ग्यारह में ये जोड़ा गया। फिर दसवां आ गया अनुसूचित और जनजाति क्षेत्र। ग्यारहवां हो गया संघ और राज्य संबंध, ये पूछ लिया जाता है अक्सर दो सौ पैंतालीस से दो सौ तिरसठ तक। और बारहवां जो हमारा भाग है वो है वित्त संबंधी संविदाएँ, संपत्ति संविदाएँ और वाद के संबंध में, ये सब है। फिर इसके बाद अब चलते हैं, बारह हमने भाग देख लिए, अब भाग तेरह देखते हैं क्या कहता है। भाग तेरह में वही भारत के राज्य क्षेत्र के भीतर व्यापार क्या होना है, वाणिज्य समागम, ये सब है तीन सौ एक से तीन सौ सात तक। फिर भाग चौदह में जो है वो संघ और राज्यों के अधीन जो सेवाएँ हैं उन सेवाओं के बारे में है तीन सौ आठ से तीन सौ तेईस तक। तो इसमें जो लोक सेवा आयोग और ये सब आता है, ये सब आएगा इसमें जहाँ तक है। और भाग देखिए ये चौदह, चौदह का आप देख लीजिए, जिसमें क ख लग के ये भाग हैं, ये समझ लीजिए संशोधन के द्वारा ही जुड़े गए हैं बाद में। तो भाग चौदह क जोड़ा गया अधिकरण से संबंधित बयालीसवें संविधान संशोधन में। और बयालीसवां संविधान संशोधन कब हुआ? उन्नीस सौ छिहत्तर में, ये आपको पता ही है। तो उन इसमें दो सौ तेईस क और ख जोड़े गए, क्योंकि क ख करके अनुच्छेद भी जोड़े जाएंगे कि अनुच्छेद तो जितने थे उतने ही हैं। उसके बाद पंद्रहवां सबसे इम्पोर्टेंट है जो यहाँ पर है, निर्वाचन से संबंधित, और इससे संबंधित क्वेश्चन अक्सर आते हैं दोस्तों। निर्वाचन कौन से भाग में है, कौन से अनुच्छेद में है, तो तीन सौ चौबीस से तीन सौ उनतीस का तक, इसको याद कर लीजिएगा। फिर भाग सोलह है, अनुसूचित जाति, जनजाति, पिछड़े वर्ग, आंग्ल भारतीयों के संबंध में विशेष उपबंध किए हुए हैं, तीन सौ तीस से तीन सौ बयालीस तक। फिर बहुत इंपॉर्टेंट आ गया भाग सत्रह राजभाषा। भाग सत्रह राजभाषा, राजभाषा में तीन सौ तैंतालीस से तीन सौ इक्यावन तक ये क्वेश्चन अक्सर आता है। तीन सौ तैंतालीस में क्या है ये आप देख लेना, बहुत से पेपरों में आपको मिल भी जाएगा। भाग सत्रह और ये राजभाषा से संबंधित है, इसको याद रखिएगा। भाग पंद्रह को भी फिर से रिमाइंड करा दे रही हूँ, याद कर लीजिएगा, निर्वाचन से संबंधित है। फिर भाग अठारह बहुत इंपॉर्टेंट, आपात उपबंध, ये क्वेश्चन अक्सर पूछ लिया जाता है। तीन सौ बावन, तीन सौ छप्पन, तीन सौ साठ, ये क्या है, इनके बारे में मैं आपको सबको बताऊंगी। ये तीन आपात उपबंध हैं, देखिए तीन सौ बावन से तीन सौ साठ तक इसमें दिए भी हैं। ये भाग अठारह याद रखिएगा। तो भाग पंद्रह में निर्वाचन फिर से बता दे रही हूँ, और ये इम्पोर्टेंट है। भाग सत्रह में राजभाषा, भाग अठारह में आपात उपबंध। उसके बाद भाग उन्नीस में प्रकीर्ण है, तीन सौ इकसठ से तीन सौ सड़सठ तक। और उसके बाद बीस, भाग बीस बहुत इम्पोर्टेंट है, संविधान संशोधन। जिन संशोधन संशोधन के द्वारा ही हम अपने संविधान में बहुत सी चीज़ें घटा और बढ़ा लेते हैं, क्योंकि हमारा संविधान बहुत लचीला माना जाता है। तो इसलिए तीन सौ अड़सठ ही क्वेश्चन अक्सर पूछा जाता है कि अनुच्छेद तीन सौ अड़सठ किससे संबंधित है। आंख बंद करके याद कर लीजिएगा कि संविधान संशोधन से संबंधित है। कौन से भाग में? बीसवें भाग में। तो जो इम्पोर्टेंट इम्पोर्टेंट है वो आपको मैं बताती जा रही हूँ कि एग्ज़ाम में आएंगे ही आएंगे, वैसे याद तो हमें सब करनी चाहिए। ये देखिए फिर से मैंने भाग बीस यहाँ पे दिखा दिया है कि ये संविधान संशोधन से संबंधित है, तीन सौ अड़सठ अनुच्छेद है। फिर आ, भाग इक्कीस अस्थायी संक्रमणशील और, और उपबंध से संबंधित तीन सौ उनहत्तर से तीन सौ बानवे तक, और भाग भाग बाईस संक्षिप्त नाम प्रारंभ हिंदी में प्राधिकरण पाठ और निरसन से संबंधित है तीन सौ तिरानवे से तीन सौ पचानवे। ये देखिए अनुच्छेद एक से हम चले और तीन सौ पचानवे पे आके ख़त्म हो गए। भले इसके अंदर अनुच्छेद क ख ग घ करके जोड़े गए हैं तो उनको हम इसमें जोड़ते नहीं हैं। वैसे बहुत से लोग ये कहते हैं अनुच्छेद और बढ़ गए हैं, तीन सौ पचानवे से ज़्यादा नहीं हुए हैं, उनके अंदर उपखंड करके जोड़ दिए गए हैं ये है, जिससे कि हमारे अनुच्छेद में कुछ वो हो भी ना और हम जो भी हम कुछ बढ़ाना चाहें वो बढ़ भी जाए संविधान संशोधन के द्वारा। तो इसको बहुत इंपॉर्टेंट है दोस्तों, याद कर लीजिएगा। ये मैं फिर से बता दे रही हूँ, पंचायतें वाला ये बहुत पूछा जाता है भाग नौ में, और ये भी संघ और राज्य संबंध भाग ग्यारह में पूछा जाता है। ये सब बहुत इंपॉर्टेंट हैं। इसके साथ साथ ये शुरू के मैंने आपको बताए, नागरिकता, मौलिक अधिकार, राज्य के नीति निदेशक तत्व, मौलिक कर्तव्य, ये चारों बहुत इंपॉर्टेंट हैं, इनसे क्वेश्चन पूछे जाते हैं। इसके साथ पाँच और छः के बीच के अनुच्छेद पूछे जाते हैं, वो आपको मैं पढ़ा दूंगी जब मैं ये सब पढ़ाऊँगी, मंत्रिपरिषद और राष्ट्रपति वगैरह, तो आपको सब बता दूंगी। तो इसको याद रखिएगा। फिर से एक बार रिमाइंड करा देती हूँ, राजभाषा भाग सत्रह में है, इसको याद रखिएगा, तीन सौ तैंतालीस। निर्वाचन भाग पंद्रह में है, संविधान संशोधन भाग बीस में है, जिसका अनुच्छेद है तीन सौ अड़सठ, एक ही अनुच्छेद है। इसको याद रखिएगा, ये बहुत इंपॉर्टेंट है। और मैंने कोशिश पूरी ये की है कि पूरे बाईस भाग आपको अच्छे से बता सकूं, और मुझे लग भी रहा है कि आपको अच्छे से समझ में आए होंगे। और अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो दोस्तों और समझ में अच्छे से आया हो तो प्लीज़ लाइक कर दीजिएगा वीडियो को और शेयर भी कर दीजिएगा दोस्तों को। और उसके साथ साथ आपको लग रहा हो कि हाँ मैंने मेहनत की तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करके ही जाएगा। नई नई अपडेट आपको मिलेगी, हर सब्जेक्ट से संबंधित मैं कोशिश करूँगी आपको नॉलेज दे पाऊँ, जिससे कि आप मेरे चैनल पर अगर एक बार आएँ तो आपको ज़्यादातर नॉलेज मिले, हर टॉपिक से संबंधित मिले। तो चलिए मैं मिलती हूँ आपसे अपनी अगली वीडियो में, तब तक के लिए दोस्तों नमस्कार।